ये कितने दिन में लमसम हो जाती होगी? desi agro में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं daftari om shriram 125 धान के बारे में। धान का सीज़न आ चुका है, आप अगर लगाना चाहते हैं तो ये एक बेहतर ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। काफ़ी अच्छी फसल होती है, काफ़ी अच्छा धान होता है। बशर्ते आप जब इसको लेने जाएं तो एक चीज़ का विशेष ध्यान दें, जो मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था कि जब भी आप धान लें आप देखें कि वो आ, उसका मैन्युफैक्चरिंग नया होना चाहिए। जिस भी कंपनी का आप लें तो एक चीज़ का ध्यान दें कि हमेशा नया होना चाहिए। मतलब अगर 2022 में आप लगा रहे हैं 2021 का होना चाहिए, मैक्सिमम एक साल से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए, अदरवाइज़ प्रोडक्शन आपका लूज़ हो जाएगा। इसका आपको विशेष ध्यान देना चाहिए। मैन्युफैक्चरिंग डेट आप ज़रूर देख लें। और दूसरी चीज़, जितने भी संशोधित बीज आप लेते हैं, मैंने दुकानदार से बात की थी, जो भाई साहब ने दिया था उनसे मैंने पूछा था कि कि जो भी बीज हम संशोधित बीज लेते हैं उसको अगर हम दोबारा चाहें अगले साल यूज़ करने के लिए तो क्या यूज़ में ला सकते हैं या नहीं। तो उन्होंने बताया था देखिए प्रोडक्शन लो हो जाता है, इसलिए आप उसको ना रखें, ज़्यादातर आप मार्केट से नए बीज को लेके ही रोपाई करें, वो ज़्यादा बेहतर होगा। तो अब बात करते हैं daftari 125 के बारे में, ओम श्री राम 125। तो ये धान आप तीन तरीके से लगा सकते हैं, जैसा मैं हमेशा बताता हूँ। आप इसकी रोपाई कर सकते हैं, माने आप इसकी नर्सरी लगा सकते हैं, आप सीधे सीधे सुपर सीडर से बुआई कर सकते हैं और संडा लगा सकते हैं। तो ऑन एन एवरेज जो हमारा नर्सरी का बीज लग जाएगा वो मान के चलें साढ़े चार से पाँच किलो के आसपास लग जाएगा। और संडा लगाते हैं तो उसका आधा पकड़ें आप, ढाई किलो के आसपास आपको संडे का बीज लग जाएगा। इस तरीके से आप तैयार करके इसकी रोपाई कर सकते हैं। बात करें अगर इसके हम आ, आ, मतलब तैयार होने का जो समय लगेगा धान को, वो मान के चलिए आप 135 प्लस, माने 135 दिन से ज़्यादा ही लगेगा, कम नहीं लगेगा। और अगर पैदावार की बात कर लें तो ये मान के चलिए कि बिस्वा पीछे आपको 40 से 45 किलो के आसपास ये बिस्वा पीछे धान आपका पैदा हो जाएगा। ये एक औसत मान है इसका, इतना निकल ही जाता है। आप मार्केट में कहीं से भी इस बीज को ले सकते हैं। इसका 10 किलो का पैकेट है जो मैं अभी दिखा रहा हूँ वीडियो में आपको। आ, इसमें आपका सौ रुपये किलो के आसपास आपको ये मार्केट में कहीं भी मिल जाएगा। और रोग संशोधित बीज है इसलिए रोग का ज़्यादा इशू नहीं होता। अभी तक का सफल धान रहा है। इसके पहले दफ्तरी 1008 का बनाया था, वो भी काफ़ी सफल धान रहा है। अगर आप करना चाहते हैं तो इसकी खेती कर सकते हैं, नो डाउट बहुत ही अच्छे धान होते हैं ये। तो आशा करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो वॉच करने के लिए धन्यवाद। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें desi agro। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपका कोई सुझाव हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।